गुण वर्निंग स्टूडेंट आज हम करेंगे चैप्टर चक्करवात हैं परती चक्करवात तो करते हैं स्टार्ट सबसे पहले हम पढ़ेंगे हवा क्या होती है जो हवा होती हो गैसों का मिश्रण होती है क्योंकि कहीं पर हवा में नाइट्रोजन अक्सीजन आदी अने गैसे मिक्सरित होती है इसलिए उसे क्या कहते हैं गैसों को मिश्रण कहते है यह हाई प्रेसर मतलब उच दाप से निमन प्रेसर की तरफ चलती है वायुदाप को बैरोमेटर की साहिता से मापा जाता है वायुदाप को किसे मापते बैरोमेटर की साहिता से बैरोमेटर में पारे का अचानक गिरना तुफान आने का संकेत होता है अगर कोशन पुछा जाए बैरोमेटर में अगर अचानक पारा गिर जाए तो उसका करण क्या होता है तो उसका करण है तुफानाना तता बढ़ना साफ मोसम परती चकरवात का संके देता है और पारे का अचानक गिरना और फिर दीरे दीरे बढ़ना बारिस का संके देता है अगर अचानक गिर जाए तो तुफान का बढ़ना साफ मोसम का या पर प्रेसर बढ़ेगा तो टेंपरेचर कम होगा और प्रेसर कम होगा तो टेंपरेचर अधिक होगा पिर्थवी का वायू दाब ग्रिसम वितू में कम होता है चकरवाद चकरवाद के बीच में निमन दाब और बाहर उच दाब होता है इसका कान की सुर्ये के परकास के कान पिर्थवी पर मोजुद वायू गरम होकर उपर उठने लगती है तब आसपास की थंडी हवाई मतलब हाई प्रेसर वाली हवाई लो प्रेसर की और गती करती है इसका चकरवाद के बीच में निमन दाब वे बार उच दाब होता है इसका चकरवाद के बीच में निमन दाब होता है और बार उच दाब होता है इसका निमन वाई दाप से हवाई जो उती है वे उच दाप से निमन दाप की और बैने लगती है इसका कान की सूर्य के परकास के गान पिर्थी पर मोजुद गरम होकर उपर उठने लगती है और आस पास के थंड़ी हवाई मतलब हाई प्रेसर वाली हवाई लोग प्रेसर के और गती करती है इस कांचकरवाद के बीच में क्या उतनिमन दाप और बार उचदाप होता है कोरियोलिस बल पिर्थ्वी के गुन्णन के कारण वायू की दिसा में विक्षेप डिफलेक्शन उपन हो जाता है सबसे पहले इस विक्षेपन का अध्यन जी जी कोरियोलिस ने किया था किसने किया था कोरियोलिस बल का कोरियोलिस ने अध्यन किया था सिलेस का नाम भी क्या पढ़ गया कोरी ओलिस बल पढ़ गया इस विक्षेपन बल को कोरी लोसिस बल का आ गया उत्री गोलार्द में गती शिल वस्तू अपने दाईयोर मुड़ जाती और दशनी गोलार्द में गती शिल वस्तू अपने बाईयोर मुड़ती है चक्रवाद के प्रकार दो होते हैं ओशिन कटी बन दिये चक्रवाद और सितोशिन कटी बन दिये चक्रवाद सबसे उपर होता है मारोतली दुरू नीचे होता दक्षनी दुरू सबसे मद्यम होती है भूमद रेखा जिसको हम 0 degree विस्वत रेखा भी कहते हैं इसके उपर होती है करकरेखा 34 to 30 degree उत्रिया खांश 34 to 30 degree दस्थ्नि अक्सार्ण्स को कहते हैं मक्रेखा इसके नीचे होता 51 to 36 degree अक्सार्ण्स जिसको हम सेथोशन क्टी बंदे छेतर कहते हैं उत्री दुरू में होता है तो साड़े छ्यासा डिरी उत्री असांस को हम कहते हैं सितो उशन कटी बन दिये छेतर करक रेका और मकर रेका के बीच आने वाले चकरवात तो को उशन कटी बन दिये चकरवात कहते हैं जो करक रेखा और भूमदे रेखा के बीच में इस चेतर में जो आते हैं उनसे हम कहते हैं उशन कटी बंदिये चेतर यहां जो चकरवात होंगे उसे हम कहीं उशन कटी बंदिये चकरवात इसके दुबिपरित उत्री और दस्चिनी गुलार्ड में 35े 65 गरी 500 के बीच वाले चकरवादों को छीटोशन कटी बन दी चकरवाद कहते हैं बादी जो यहां और यहां जो चकरवाद आएंगे। उन्हें हम क्या कहेंगे स्यटोशन कटी बन दी चकरवाद चकरवाद के दोराद उत्री और दस्री गुलाद में हवा की दिशा कैसी होती है उत्री गुलाद में होती है जब भी हवा उत्री गुलाद में हाई प्रेसर से लोग प्रेसर की उर्गती करती है तो अपने दाई राइट साइड और मुड डिफलक्शन जाती है उत्री गुलाद में चकरवाद की दिशा एंटी क्लोक, गड़े की सुई के विप्रे दिशा मोती है, यह नीचे समझाए गया है, यह होती है उत्री गुलाद, इस तरह ऐसे हमारी चलेगी, ऐसे हवाद चलेगी, दशनी गुलाद में इसके विप्रे चलेगी, क्लोक वाइज दश्णी गुलाड कोलियोलेसिस पर के कार्ण हवा left side में मूड जाती है High से low pressure चकरवाद के दौट तब हो सीधी जाने की बचाई left side में मूड जाती है दश्णी गुलाड में चकरवाद के रिशा clockwise होती है उत्री गुलाड में anti close, दखश्णी गुलाड में clockwise होती है पर्ति चक्रवाद, चक्रवाद के ठीक विप्रिक पर्ति चक्रवाद, एंटिलाई क्लोन में निमन वायुदाब को वर्ता कर रिखा हो, कि के अंदर में उच वायुदाब होता है, इस तितीम हवाई के अंदर से बार परिदी की तरफ चलती है, चक्रवाद में तो क्या होते ह पारीघवाई अंदर की तरफ आएंगे, कि बार होता है, high pressure अंदर होता है, निमन प्रेइसर तो बार से अंदर की तरफ जाती है, पर्तिग तरफ पार होता है है, और वाध लोग pressure से लिए अंदर से बार की तरफ जाती है, चक्रवाज के ठीव व vagy कर वरत्त कह रिखाओ के अं अंदर में और उच्वाईदाव होता है इस तिती मावाई के अंदर से बाहर प्रीदी की तरफ चलती है विश्व के पर्मु चकरवातो के नाम चकरवात बारत के आसपा समदी चेत्रों में उसे चकरवात के नाम से जाता है जो चकरवात आते हैं बारत के आसपा समदी चेत्र ये अमेरिका में आता है जो स्थलिय बागोत अमरीका का माँ टार्नेडो भी सबका सबसे खतरनाक चकरवात है इसकी तीरता फूजिटा स्केल में मापी जाती है एक कोशन आता सकता आपका टार्नेडो एल ली जो चकरवात होता है उसको हम किसे मापते हैं तो उसको हम नापते फुजिटा स्केल से हरीकेन अटलांटिक मासागर में आने वाले चकरवातों को हरीकेन का आ जाए पतोर अटलांटिक मासागर में कौन से चकरवात आते तो आपको बताने हरीकेन ये प्रायमेस की को अफलो, रीडा, बेस्त इंडी इसके 36 में देखने को मिलती है हरीकेन की दिवरता का सैफिर सेंपसं स्केल से मापा जाता है प्रती चकरवाथों में मोसम साफ होता है जब की चकरवाधों में तेज बारिश देखने को मिलती है पड़ती चकरवात में क्या होता है? मोसम साफ होता है जब कि चकरवातों में तेज बारिस देखने को मिलती है चकरवातों के दौरान होने वाली बारिस को फंटल वर्षा कहते है चकरवात के के अंदर को चकरवात की आँख कहा जाता है जो की वर्षा रहे जहां वर्षा नय हो छेतर खा जाता है परती चकरवात में हवा की विपरित होती है जो हवा चकरवात में चलती है परती चकरवात में उसके विपरित चलती है उत्तर पश्मी परसांत मासागर में पिर्थी पर सबसे ज़्यादा चकरवाद जनम लेते हैं सबसे ज़्यादा चकरवाद कहां थे परसांत मासागर में उशन कती बंडिये चेत्रों में दश्नी अटलांटिक सागर उदश्नी पूरिये परसांद चेत्रों में चकरवाथ उत्पन नहीं होते क्योंकि यहाँ पर समुंदरी स्टैकातापन बहुत कम होता है मलब दावाधिक होता है इसलिए प्रह चकरवाथ नहीं देखने को मिनते तो कहाँ चकरवाथ नहीं आते उशन कती बंडिये चेत्रों में दश्नी अटलांटिक सागर उदश्नी पूरिये परसांद चेत्रों में चकरवाथ नहीं आते टीज स्केल पर चकरवातों की शक्तिका मापन किया जाता है टोर्नेटो बहुत पर्बल उशन कटी बंदिय चकरवात है जो केरिबिन सागर में उठते हैं फ्रेंटल वर्षा चकरवाती गती विदी के कारण होती है पर्टी चकरवात की मुखे विशिस्ता स्वच आसमान होता है मूच दबावाली हवाय जो केंदर से बाहर की और चलती है पर्टी चकरवात कहलाता है चकरवात जो बाहर से अंदर की तरफ आई वोत होता है पर्टी चकरवात जब अंदर से बाहर की और जाए इसमें केंदरक मेधिक पाइदा होता है अगर आपको वीडियो पसंद आएक प्लीज लाइक करना ना बूले साथ ही बाकी की वीडियो के लिए गीता ठाकरन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब परना ना बूले थेंक्यू